Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 10, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं स्केलेटल मसल्स। क्या होती हैं स्केलेटल मसल्स? पहले एक चीज आपको क्लियर कर दूं मैं, यहां पर हम लोग सिर्फ और सिर्फ स्केलेटल मसल्स, उम्मीद है चैप्टर नंबर 3 में जो हम लोग टिश्यूज पढ़े थे, cardiac muscles, smooth muscles, skeletal muscles, ये दिमाग में चीजें क्लियर होंगी आप लोगों को, ठीक है। अगर ये चीज क्लियर है आप लोगों को तो स्केलेटल मसल कौन सी हो गई? ये वाली, जो मसल्स हमारी बोन्स को, जो मसल हमारे स्केलेटन को, यानी कि हमारी बोन्स को कंट्रोल करती हैं, मूव कराती हैं, जैसे कि ये उंगलियां हो गया, ये हो गया, ठीक है ना। अभी पलके तो खैर बोन नहीं है यहाँ पर, लेकिन कह सकते हैं पलक हमारे कंट्रोल में है। तो ओवरऑल वो मसल जो हमारी बोन को मूव करा रही है, जो हमारे कंट्रोल में है, वो सब किसके अंदर आती हैं? Skeletal muscles. जो मसल हमारी ब्लड वेसल में पाई जाती है, खून की नसों में पाई जाती है, वो मसल्स स्मूथ मसल्स होती हैं, वो इसके अंदर नहीं पड़ी जाएंगी, नहीं आती हैं, ठीक है। लिवर में, किडनी में, ठीक है, हमारे इंटेस्टाइन में, हमारे स्टमक में जो मसल्स पाई जाती हैं वो सब स्मूथ मसल्स हैं, वो यहां पर हम स्टडी नहीं करेंगे। तो बिल्कुल दिमाग में क्लियर रखना है कि हम लोग क्या करने जा रहे हैं, स्केलेटल मसल्स। तो ये चीज आपके दिमाग में एकदम सेट होनी चाहिए, स्केलेटल मसल्स क्या होती हैं। चलो मेरे ख्याल से ये चीज भी क्लियर होगी। एक और चीज यहाँ पे देख लेते हैं, थोड़ा इंट्रो देखेंगे हम लोग, ठीक है। इंट्रो पढ़ना बहुत जरूरी है। उसके बाद histology, जो हमारा मेन टॉपिक है, जो सिलेबस में दे रखा है। histology का मतलब टिश्यू की एनाटॉमी समझ लो। हिस्टो मतलब हिस्टो टिश्यू होता है, तो मसल्स के अंदर किन टिश्यू से बना हुआ है उसकी हम स्टडी करेंगे। चलिए, तो स्केलेटल मसल्स आ गया हमारे पास। ओके, तो इंट्रोडक्शन की बात करें, हमारे पास यहां पर क्या है, तो muscular tissues contributes to homeostasis. पहला पॉइंट आ गया कि जो मस्कुलर टिश्यू होते हैं कंट्रीब्यूट करते हैं, अपना योगदान देते हैं होम्योस्टेसिस में। हमारा होम्योस्टेसिस का मतलब क्या है? हमारी बॉडी का एनवायरनमेंट एक समान रहे, यानी कि टेम्परेचर एक समान रहे, हमारी बॉडी का पीएच एक जैसा रहे, बदले नहीं, ठीक है। उसी प्रकार ये भी कुछ ना कुछ होम्योस्टेसिस में अपना योगदान दे रहा है। किस टाइप के होम्योस्टेसिस में? बाय प्रोड्यूसिंग बॉडी मूवमेंट्स। ये जो बॉडी के मूवमेंट्स हैं, ठीक है, कृष याद आया? <laughs> ठीक, ये जो बॉडी के मूवमेंट्स हो रहे हैं वो बैलेंसिंग रहे, है ना। जैसे कि आप लोग देखते होंगे जब आदमी ड्रिंक कर लेता है तो पता चला उसने ऐसे हाथ मारा और वो फिर गिर पड़ता है, है ना, तो बैलेंस रहा ही नहीं उसका। तो अगर मैं अब जो बंदा होश में होता है ऐसे बॉलिंग डालता है और बॉलिंग डालने के बाद उसके पैर आगे आते हैं तो अपने आप को वो बैलेंस कर ले जाता है। क्लियर हो गया? तो ये है बैलेंसिंग, ये है होम्योस्टेसिस। कोई चीज जब हमारी बॉडी में बैलेंस हो रही है, ठीक है, तो उसको होम्योस्टेसिस कहा जाता है।
दूसरा पॉइंट आ गया इसमें मूविंग सब्सटेंसेस। हमारी बॉडी में सब्सटेंसेस को मूव कराने में भी ये हेल्प करता है थ्रू the body. अभी देखेंगे सब्सटेंस कौन से होते हैं, जैसे कि हमने जो पेट में हमने जो खाना खाया वो आगे जाकर के इंस्फिंक्टर्स जो होते हैं वो भी मसल्स होती हैं, ठीक है, वो भी क्या होती हैं, मसल्स होती हैं, तो वो उसको आगे बढ़ने से रोकती हैं, कंट्रोल करती हैं, तो तमाम चीजें हैं। ओके, तो यहाँ पर सिंपल देखो, यहाँ पर अभी जो इंट्रोडक्शन में मस्कुलर टिश्यू बोला है, skeletal muscle नहीं बोला है। हम यहाँ पर अभी जनरल मस्कुलर टिश्यू की बात कर रहे हैं, हर टाइप के मसल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। एंड प्रोड्यूसिंग हीट, ये हीट भी पैदा करते हैं, यानी कि जब ये ग्लूकोज को तोड़ते हैं एनर्जी के एटीपी बनाने के लिए, उस समय ढेर सारी एनर्जी निकलती है हीट के रूप में, to maintain normal body temperature. तो हम देख पा रहे हैं कहीं ना कहीं ये जो हमारी मसल्स हैं, एक तो बॉडी का मूवमेंट और बॉडी का हीट टेम्परेचर को मेंटेन करने में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं। दूसरी अगर हम बात करें इसकी मस्क्यूलर स्ट्रेंथ, ताकत, धक्का मारना, उठाना, ये जो स्ट्रेंथ है reflect the primary function of muscles. Yes of course, muscles मतलब स्ट्रेंथ ऑटोमेटिक दिमाग में आता है। तो मेन प्राइमरी, सबसे बड़ा प्राइमरी फंक्शन क्या है? स्ट्रेंथ। कितने मजबूत मसल्स हैं, कितना वजन उठा लेते हो, लड़ाई झगड़ा करते हो तो कितनों को पीट लेते हो, ठीक है, या कितनों से पिट जाते हो, वो बात की बात है, <laughs> ठीक है। तो मस्क्यूलर स्ट्रेंथ रिफ्लेक्ट, ये रिफ्लेक्ट करता है क्या चीज? The primary function of muscles. तो स्ट्रेंथ जो है वो मसल्स का प्राइमरी फंक्शन है, यानी कि अच्छा स्ट्रेंथ आ कहां से रही है, यानी कि वो स्ट्रेंथ जब पैदा करता है, मैं जब ताकत लगा रहा हूं तो ताकत कैसे आ रही है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है हमारी बॉडी में किस चीज का, chemical energy into mechanical energy. जो केमिकल एनर्जी है यानी कि ग्लूकोज वो टूट रहा है, एटीपी बन रहा है, और मैकेनिकल एनर्जी जब मैं धक्का मार रहा हूं <coughs> तो जब मैं धक्का मारता हूं तो मेरी बॉडी में बहुत सारा केमिकल ब्रेक करता है और अल्टीमेटली मैकेनिकल एनर्जी जनरेट होती है, किस रूप में, फोर्स के रूप में, या फिर परफॉर्म वर्क, कोई काम कर रहा हूं उसके रूप में, जैसे मैं अभी ये काम कर रहा हूं, हाथ पैर हिला रहा हूं, चल रहा हूं, एंड प्रोड्यूस मूवमेंट, या मेरे को जब चलना है उस समय भी क्या है, मेरी बॉडी की केमिकल एनर्जी टूट रही है, किसमें, एटीपी में। बात समझ में आई? The three types of muscular tissue, skeletal, cardiac और स्मूथ, हम जानते हैं, वर स्टडीड, हमने स्टडी कर लिए थे चैप्टर नंबर 3 में, टिश्यूज को डिफरेंस वगैरह सबने देखा था। नहीं पता है बेटा, अगर ये भूल गए हो अगर, तो जा करके यहाँ चाहो तो वीडियो पॉज कर सकते हो और चैप्टर 3 में जाकर के एक बार थोड़ा मस्कुलर टिश्यूज को समझ लो, तो चीजें और आसान हो जाएंगी। बात समझ में आई? आगे आते हैं। अब हम लोग यहां पे तो इंट्रोडक्शन हो गया हमारा मस्कुलर टिश्यूज का। अब उसमें से हम लोग किसको उठा रहे हैं, स्केलेटल मसल्स को उठा लिया हमने यहाँ पर। यहां से हमारा स्केलेटल मसल अब स्टार्ट हो रहा है। क्लियर है बातें? अब यानी कि ये जो मसल्स हमारे ऊपर है इनकी बात करेंगे। Skeletal muscle tissue is so named because, इसका नाम ऐसा है क्योंकि मोस्ट स्केलेटल मसल्स, ज्यादातर जो स्केलेटल मसल्स हैं, move the bones of the skeleton, जो हड्डियां हैं उनको मूव कराने में ये हेल्प करती हैं, मदद करती हैं, इसीलिए इनका नाम स्केलेटल मसल्स पड़ गया। ठीक है, skeletal muscle tissue is striated, मतलब धारीदार। जब ये वाला पार्ट पढ़ रहे होगे तो आपने सुना होगा स्ट्राइएटेड धारियां होती हैं, और इस चैप्टर में हम लोग इस धारियों को डिटेल में देखेंगे, उसकी वजह समझेंगे। अगर ये धारियां ना हो तो मसल्स हमारी मूव भी ना कर पाए, डिटेल में समझेंगे। ठीक है, कहां पे आएंगी धारियां, उसका जब हम मैकेनिज्म समझेंगे मसल्स कॉन्ट्रैक्शन का। ठीक है, तो स्ट्राइटेड मतलब धारियां, धारियां होती क्या, अल्टरनेटिंग, यानी कि एक के बाद एक, लाइट और डार्क प्रोटीन बैंड। एक लाइट प्रोटीन बैंड होती है, एक डार्क, यानी कि हम अगर देखेंगे, दिखाऊंगा बाद में स्ट्रक्चर, एक हल्का डार्क होता है, एक फिर अगला एरिया सफेद होगा, डार्क सफेद ऐसा होता है। ये ऐसा क्यों होता है, इसका डिटेल रीजन हम लोग आगे के चैप्टर लेक्चर में समझेंगे। ठीक है, इन धारियों को हम लोग स्ट्राइशंस कहते हैं। Are seen when tissue is examined with microscope. तो जब हम माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो ये धारियां हमको नजर आती हैं। Skeletal muscle tissues are voluntary, ये भी हम बात जानते हैं, इस चैप्टर में थर्ड में पढ़ा। वॉलेंट्री मतलब ये हमारे कंट्रोल में है। In nature, that is its activity can be consciously controlled. Voluntary का मतलब इनकी जो एक्टिविटी है उनको हम अपने दिमाग से कंट्रोल कर सकते हैं कॉन्शियसली हम, क्योंकि मेरे को ये काम करना है, ग्रिप करनी है, छोड़ना है, क्या करना है, ये मेरे कंट्रोल में है। By neurons that are part of the somatic division of the nervous system. ठीक है, अब थोड़ा यहाँ डिटेल हो गया तो आपको लगता है कि लाइन लंबी हो गई लाइन, ठीक है, तो यहाँ पर can be consciously control, यहां तक आप चाहें तो इसको लीव कर सकते हैं। कंट्रोल किसके द्वारा हो रहा है? न्यूरॉन्स के द्वारा हो रहा है, जो हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं, that are part of somatic. Neurons किसका हिस्सा है? हमारा सोमेटिक वॉलंटरी डिवीजन। ये हम लोग सीखेंगे कहां पर, जो अगला चैप्टर आएगा नर्वस सिस्टम, कि ये सोमेटिक डिवीजन क्या है, ठीक है, नर्वस सिस्टम में। खैर यहां तक बात समझ में आ गई। Now functions क्या हैं, इसके फंक्शंस समझे हम लोग। फंक्शन बहुत आसान है। तो स्केलेटल मसल के फंक्शंस क्या हैं? थ्रू, अब क्या कह रहा है, through alternate contraction and relaxation. भाई जो हमारा मसल्स है वो क्या करता है, हम सबको पता है, ये क्या हो गया, रिलैक्स हो गया, ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया, यानी कि सुकड़ गया। तो यहाँ की मसल्स थी, ये वाली जो मसल्स है ये अब क्या होगी, फैल गई, रिलैक्स हुई, और ये एक के अंदर चली गई तो कॉन्ट्रैक्ट हो गई। तो बस इतना ही तो काम है इसका। यहाँ पे भी है, जब मैं मुट्ठी बंद कर रहा हूं तो रिलैक्सेशन हो रहा है और कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो ओवरऑल जो मसल्स हमारा काम क्या करती है, रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। Muscular tissue has 4 key function, यानी कि वो रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन के माध्यम से चार तरह के काम कर लेता है, चार फंक्शन कर लेता है। कौन कौन से? पहला प्रोड्यूसिंग बॉडी मूवमेंट, हम सबको पता है हमारे बॉडी मूवमेंट्स होते हैं, तो मूवमेंट ऑफ होल बॉडी, जो पूरी बॉडी का मूवमेंट है, सच एज वॉकिंग यानी कि चलना, दौड़ना, localised movement such as grasping. Localised मतलब मैं खड़ा हुआ हूं, किसी को ग्रेस्प, ग्रेस्प मतलब जकड़ रहा हूं, पकड़ रहा हूं। तो बेटा देखो कुछ बच्चे होते हैं ना, बोलते हैं कि सर आप हिंदी का मीनिंग लिख दिया करो। अरे बेटा लिखा नहीं है तो जब मैं बोल रहा हूं ग्रेस्प का मतलब पकड़ना है, तो वीडियो पॉज करके लिखते चलो आप, ठीक है। आगे आते हैं। दूसरा है स्टेबलाइजिंग बॉडी पोजीशन। देखो ये बात कि हमारी बॉडी की जो पोजीशन है उसको स्टेबलाइज सकता है, यानी कि मैं जो खड़ा हुआ हूं, जवान सोल्जर खड़ा रहता है सीधा सीधा। अब इसी जवान या सोल्जर को गलती से बहुत ज्यादा दारू पिला दो तो वो क्या करेगा, खड़ा नहीं रह पाएगा, ठीक है। तो क्यों नहीं रह पाता है? क्योंकि जो आप पढ़ेंगे नेक्स्ट नर्वस सिस्टम में आएगा, जो हमारे ब्रेन का पूरे सेरेबेलम और सेरेब्रम जो पार्ट होता है उनके बीच का अल्कोहल जो है तालमेल बिगाड़ देता है, ठीक है। तो प्रॉपर स्टेबल नहीं रह पाती हमारी बॉडी, यानी कि हम खड़े नहीं रह पाते हैं। ये सबको पता है बात। दारू पीने के बाद आदमी बैठा होगा तो लुढ़क जाता है, बहुत ज़्यादा जब पी लेता है, जबान भी लड़खड़ाने लगती है। तो यानी कि उसका मसल्स, तो हमारे यानी कि मसल्स हमारी बॉडी के पोजीशन को स्टेबलाइज करके रखती है। Skeletal muscle कॉन्ट्रैक्शन स्टेबलाइज, जो हमारी मसल का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, जैसे कि आगे बढ़ रहा हूं तो कॉन्ट्रैक्ट करेगी वापस बुला लेगी। स्टेबलाइज जॉइंट्स, जो जॉइंट्स होते हैं जहां जहां पर, उनको स्टेबलाइज करती है। And help maintain body position such as standing और सिटिंग। तो यानी कि हम खड़े हुए हैं तो प्रॉपर खड़े रहें और बैठे हैं तो प्रॉपर बैठे रहें, ये काम हमारी मसल्स ही करवाती हैं, ठीक है। तीसरा, storing and moving substances within the body. Body के अंदर सब्सटेंस को स्टोर करती हैं और मूव कराती हैं। तो storage is accomplished by sustained contraction of ring like bands. अब यहां पर आप लोगों को देखो कुछ चीजें बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। स्टोरेज is accomplished, जो स्टोरेज है वो पूरा अकम्प्लिश किया जाता है, पूरा किया जाता है बाय सस्टेन्ड कॉन्ट्रैक्शन, लगातार कॉन्ट्रैक्ट। जैसे मान लो कोई चीज रिलैक्स है, वो लगातार कॉन्ट्रैक्ट, कहां पर है ये, हमारे से स्टमक है, ठीक है, स्टमक के बाहर हम लोग पढ़ चुके हैं डाइजेस्टिव सिस्टम में स्फिंक्टर्स होते हैं, वो लगातार जब कॉन्ट्रैक्ट रहते हैं तो बंद रहेंगे, रिलैक्स हो जाएंगे तो खुल जाते हैं और फिर आगे क्या होता है, हमारा फूड वगैरह आगे पास हो जाता है। अभी बहुत से बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा सर मसल्स के जो मसल्स की नहीं सॉरी स्टमक की जो स्फिंक्टर्स होते हैं, मसल्स होते हैं, वो तो वॉलेंट्री नहीं है, स्केलेटल नहीं है, हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो आप ये किसकी बात कर रहे हो? तो बेटा हम लोग बात करेंगे कहाँ की, हमारे एनाल स्फिंक्टर की, ठीक है। तो हम लोग किसकी बात करेंगे यहां पर, एनाल स्फिंक्टर। ये तो हमारे कंट्रोल में है, तो हम सबकी बात नहीं कर रहे, जो जो हमारे कंट्रोल, एनाल स्फिंक्टर हो गया, यूरिनरी ब्लैडर का जो स्फिंक्टर है, है ना, पेशाब का जो रहता है वो तो हमारे कंट्रोल में है। तो जो जो स्फिंक्टर हमारे कंट्रोल में है यहां पर उसकी बात कर रहे हैं। एनाल स्फिंक्टर रेक्टम के अंदर जो हमारा वेस्ट मटेरियल आके इकट्ठा हो जाता है उसको स्टोर करके रखने में हेल्प करता है।
यूरिनरी ब्लैडर में जो हमारा स्फिंक्टर पाया जाता है, वो जो यूरिन होती है उसको, यूरिन को ब्लैडर में स्टोर करके रखने में हेल्प करता है। ठीक है, उम्मीद है ये बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो रिंग लाइक बैंड्स होते हैं जो स्फिंक्टर्स होते हैं, रिंग की तरह होता है, छल्लों की तरह रहता है इस तरीके से, स्मूथ मसल्स कॉल्ड स्फिंक्टर्स। तो जिन बच्चों ने डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे से पढ़ लिया है उनको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी। तो HAP बेटा ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में सारा खेल टर्मिनोलॉजी का है। अगर टर्म्स क्लियर हैं तो HAP आसान लगेगी। और जिन बच्चे ये भूल गए होंगे कि ये स्फिंक्टर्स क्या है, कॉन्ट्रैक्शंस क्या है, ग्रास्पिंग क्या है, मतलब ग्रास्पिंग क्या है, इंस्पेक्टर, तो उनको बड़ी दिक्कत आने वाली है फिर। ठीक है, which prevent outflow, तो ये क्या करते हैं, आउटफ्लो, बाहर चीजों को जाने से रोकते हैं, of hollow organ. Hollow organ के बाहर, यानी कि हमारा रेक्टम है, यूरिनल ब्लैडर है, हॉलो ऑर्गन है, उसके अंदर के चीजों को बाहर जाने से रोकते हैं। For example storage of food in the stomach और urine in the urinary bladder. खैर स्टमक का एग्जांपल यहां नहीं चलेगा क्योंकि स्टमक का जो है हमारे कंट्रोल में नहीं है, बट यूरिन का जो यूरिनरी ब्लैडर है हमारे कंट्रोल में है, because smooth muscles sphincter close off the outlet of this organ. ठीक है, तो जो स्मूथ मसल्स स्फिंक्टर्स होते हैं, जहां पे स्मूथ मसल की बात बोल दी है, बट जो यूरिनरी ब्लैडर है और जो यहां पर है एनाल वाला है, ठीक है, जहां पर एग्जांपल किसका दोगे आप, एनाल स्फिंक्टर का और यूरिनरी ब्लैडर वाले का। ठीक है, जनरेटिंग हीट, चौथा इसका फंक्शन क्या आ गया हमारे skeletal muscle का, हीट जनरेट करता है। ऑब्वियसली बात मैंने ये बताया था। A muscular tissue contract it produce heat, जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है, तो हीट प्रोड्यूस करता है। हम सबको पता है, हम जिम जाते हैं, बहुत ज्यादा ऐसा एक्सरसाइज मारो, डंबल मारो तो गरम गरम सा हो जाता है। ठीक है, a process known as thermogenesis, heat generation को हम लोग क्या बोलते हैं, thermogenesis. Much of the heat generated by muscles is used to maintain normal body temperature. ज्यादातर जो हीट जनरेट की जाती है, ठीक है, much of the heat generated by muscles, muscles के द्वारा जो ज्यादातर हीट प्रोड्यूस की जाती है वो हमारे बॉडी के नॉर्मल टेम्परेचर को मेंटेन करने में खर्च हो जाती है। Involuntary contraction of skeletal muscles, मैंने एक बार पहले भी आप लोगों से शायद बात की है और पूछा था कि बताओ सर्दियों में हमको जो कपकपी लगती है वो कपकपी क्यों लगती है, जिसको हम शिवरिंग कहते हैं। तो जब बॉडी के ऑर्गन ठंडे पड़ते हैं, बॉडी ठंडी पड़ती है तो बॉडी कांपती है, तो शेक करके वो हीट पैदा करती है, जिससे कि <coughs> हमारे जो बॉडी के ऑर्गन्स है वो नॉर्मल रहे। Can increase the rate of heat production. ठीक है, तो जो शिवरिंग होता है उससे क्या हीट प्रोडक्शन बढ़ जाता है। ठीक है, तो अगर कभी आपको लगता है कि सर्दी बहुत ज्यादा है या कुछ साधन नहीं है और बिल्कुल ठंड लग गई है, तो कुछ नहीं, जम के दौड़ लगा दो, बॉडी में हीट पैदा हो जाएगी, फिर आकर के रजाइया में घुस जाओ। <laughs> ठीक है, आ जाओ। तो उम्मीद है फंक्शन समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट बेटा, very important properties of muscular tissue.
ठीक है, यहां से आपके एमसीक्यू गिरने वाले हैं, आपको ये बात समझनी होगी। प्रॉपर्टीज ऑफ मस्कुलर टिश्यू, तो पहली प्रॉपर्टी है इलेक्ट्रिकल एक्साइटेबिलिटी। ध्यान से समझना, इलेक्ट्रिकल मतलब हम सबको पता है जो सिग्नल्स होते हैं बॉडी के अंदर वो इलेक्ट्रिकल वोल्टेज है ना के रूप में जाते हैं। न्यूरॉन्स के अंदर जो सिग्नल जाते हैं, अगर याद होगा पुराना कॉन्सेप्ट, तो वहां पे भी क्या सोडियम पोटेशियम पंप वगैरह होते हैं, इस टाइप से होते हैं, प्लस माइनस वाला कॉन्सेप्ट याद आ रहा है ये, ठीक है। तो उसमें क्या है, वोल्टेज होता है, यहाँ पर क्या होते हैं, वोल्टेज होते हैं, प्लस माइनस की वजह से वोल्टेज होता है। तो दो, एक न्यूरॉन हो गया और एक मसल्स हो गया। यहाँ पर जो सेंसिटिविटी है यानी कि जो मैसेज का आदान प्रदान है वो इलेक्ट्रिकल एक्साइटेबिलिटी की वजह से होता है, यानी कि यहाँ पे करंट या वोल्टेज के रूप में हमारा सिग्नल पास हो रहा है। It is a property of both muscles and nerve cells, देखो दोनों की प्रॉपर्टी है। That is the ability to respond, इसकी क्षमता है रिस्पॉन्ड करने की certain stimuli by producing electrical signal. तो कुछ स्टिमुलाई कैसे, जैसे मान लो मैं खड़ा हुआ हूं और गलती से मेरा हाथ पीछे गया और गर्म चीज को छू गया, तो जैसे गर्म चीज को छूंगा मेरा हाथ एकदम से हटता है। तो ये क्या था, स्टिमुलाई। गर्म चीज ने किसका काम किया, स्टिमुलस का काम किया, मुझे उकसाने का काम किया। तो मुझे नहीं उकसाया, मेरी उंगली को उकसाया और उंगली अपने आप हट गई। तो सिग्नल गया ब्रेन में कि गर्म चीज है, दिक्कत हो रही है, सेल डैमेज हो रहे हैं। ब्रेन ने कहा अच्छा अभी रुको, उसने सिग्नल भेजा यहाँ की मसल्स को और यहाँ की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हुई और मेरा हाथ पीछे हट गया। तो ये सिग्नल का आदान प्रदान होता है, ठीक है, वो इलेक्ट्रिकल, उसी को कहा जाता है इलेक्ट्रिकल एक्साइटेबिलिटी, ठीक है। और इसी को हम लोग एक्शन पोटेंशियल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एक्शन पोटेंशियल। अगर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम मेरे वाले पढ़े हैं टॉपिक, तो वहां पर एक्शन पोटेंशियल को मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, या फिर इसको हम इंपल्स भी बोलते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल बोल दो, एक्शन पोटेंशियल बोल दो या इंपल्स बोल दो। Action potential in muscles are referred as muscle action potential. Muscles के अंदर उसको हम मसल्स एक्शन पोटेंशियल बोलते हैं। Those in nerve cells, जो कि नर्व सेल्स के अंदर होते हैं, उसको हम लोग नर्व एक्शन पोटेंशियल बोलते हैं। मेंशन करना पड़ता है कहां जनरेट हो रहा है। फिर कॉन्ट्रैक्टिलिटी, ये तो सबको पता ही है, कॉन्ट्रैक्शन करने की क्षमता है हमारे मसल्स में। It is the ability of muscular tissue to contract forcefully when stimulated by an action potential, यानी कि गर्म चीज को छुआ, ये रिलैक्स था, ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। तो जब स्टिमुलस के द्वारा क्या होता है, ये स्टिमुलेट होता है, तो इसके अंदर क्षमता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। एक्सटेंसिबिलिटी, ठीक है, it is the ability of muscular tissue to stretch, खींचने की क्षमता है। जैसे कि हमको पता है नॉर्मल, देखो एक होता ना करके खींचा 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 खींचा, कोई चीज मैं खींच रहा हूं ताकत लगा करके, तो ये मसल्स मेरी खींच रही है खींच रही है खींच रही है खींच रही है एक टाइम तक, तो ठीक है। उससे ज्यादा करोगे तो यहाँ क्रैम्प्स आ जाते हैं और फिर क्या होती है, दिक्कत आ जाती है, ठीक है, फिर डॉक्टर के पास भागना पड़ता है। तो एक लिमिट के अंदर अगर हम मसल्स को खींचेंगे तो मसल्स खिंच जाती है, इसको कहते हैं एक्सटेंसिबिलिटी, ठीक है, लिमिट के अंदर विदाउट बीइंग डैमेज। चौथी चीज है इलास्टिसिटी। यहां बच्चा बहुत ज्यादा कंफ्यूज होता है कि सर ये खिंचाव और इलास्टिसिटी बात तो एक ही है। गलत, अगर फिजिक्स पढ़ी है तो समझ में आता होगा और याद आ जाएगा। इसमें कंफ्यूजन, इलास्टिसिटी का मतलब होता है कोई चीज जो खिंच गई है उसके बाद अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आ जाए। हम कहते हैं कोई चीज इलास्टिक है, क्यों? क्योंकि वो खिंच रही है इसलिए ना। जो खिंच रही है वो तो उसकी एक्सटेंसिबिलिटी प्रॉपर्टी है, लेकिन उसको छोड़ देंगे अगर तो वापस से वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाता है, तो उसे कहा जाता है इलास्टिसिटी। यानी कि अगर मैं कहूं किसी लोहे की चीज को पूरा पकड़ के तारों खींच दूं तो वो एक्सटेंसिबल तो है, लेकिन छोड़ दूंगा तो पूरे ओरिजिनल में वापस नहीं आएगा, बहुत हल्का सा ही वापस आता है, उतना पूरा वापस नहीं आता है। तो इलास्टिसिटी का मतलब क्या हुआ? Regain ability of muscular tissue to return to its original length. अपनी ओरिजिनल लेंथ में ये वापस लौट के आते हैं। कोई भी चीज जो खींचने के बाद वापस लौट के आ जाए अपने ओरिजिनल शेप में, लेंथ में, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं कि उसके बाद उसके पास इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी है। उम्मीद है ये प्रॉपर्टीज आपको क्लियर हो गई होंगी मस्कुलर टिश्यूज की। ठीक है, चलो now here we comes the main part, histology. ठीक है, पानी वानी पी लो, सही से नहीं बैठे तो बैठ जाओ, क्योंकि यहां पर ना इतने सारे टर्म्स आएंगे और बम्पर कंफ्यूजन होगा। तो मैं फिर कहूंगा, अगर जहां से पढ़ते देख रहे हो वीडियो समझ में आ रहा है चीजें, तो जहां से लगे गड़बड़ हो रहा है वहां पॉज कर दो, फिर उतना वापस से रिपीट करो, फिर आगे बढ़ो। कंफ्यूजन 101% होने वाली है जो बच्चे खास करके पहली बार पढ़ेंगे। ठीक है, कॉपी पेन लेके बैठे, यहाँ वीडियो पॉज कर लें, कॉपी पेन लेके बैठे, पानी वानी पी लें, मुंह धुल लें अच्छे से अगर नींद वींद आ रही है तो। इस टॉपिक को अगर एक ही बार में क्लियर करना है तो ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एक ही बार में क्लियर हो जाए। ओके, चलिए, एक ही बार में क्लियर हो जाता है तो कमेंट जरूर करना कि हाँ सर समझ में आया। तो histology is a discipline, यह एक ब्रांच है बायोलॉजी की जिसमें हम एग्जामिन करते हैं, जांचते हैं microscopic anatomy of biological tissue, यानी कि माइक्रोस्कोपिकल एनाटॉमी को हम जांचते हैं माइक्रोस्कोप के माध्यम से, ठीक है, किसी टिश्यू के। चलो अब देखो मैं बेटा बात बता दूं, यहां पर कंफ्यूजन जैसे मैंने बताया, तो थोड़ा सा मैं स्टार्टिंग लेके चलता हूं, डायग्राम की हेल्प से समझाता हूं, फिर मैं रिटर्न करके लेके आएंगे। देखो ये है हड्डी, उम्मीद है हड्डी के ऊपर सबसे ऊपर की लेयर क्या होती है? पेरियोस्टियम। याद आ रहा है? नहीं याद आ रहा तो यहां पे इंपॉर्टेंट नहीं है। Bone covered by periosteum, bone के ऊपर एक सबसे पतली परत होती है पेरियोस्टियम। किसी को लग रहा है कि ये पेरियोस्टियम क्लियर नहीं है, पॉज करें वीडियो और मेरा ऑसियस सिस्टम वाला चैप्टर देखिए, वहां पे स्टार्टिंग में बताया हुआ है, ठीक है, तो क्लियर हो जाएगा। अब ये जो बोन है, इस बोन से ही जिस हिस्से से है ना, मैंने बताया था जब टिश्यू थर्ड चैप्टर पढ़ा था तो मैंने एक टर्म दिया था MTB, muscle to bone. Muscles जो बोन से जुड़ती है वो टी टेंडन से जुड़ी हुई होती है। किससे जुड़ी हुई होती है? टेंडन से। और मैंने बताया था ये आपका क्या रहेगा, एमसीक्यू भी रहेगा उस चैप्टर के हिसाब से भी, इस चैप्टर के हिसाब से भी।
तो जो मेरी मसल्स है, देखो टेंडन से जुड़ी हुई है। अब ये टेंडन्स बने कैसे हैं, ये भी एक आगे अभी पार्ट आएगा जहां पे फैजिया एक वर्ड आएगा, समझेंगे उसे, ठीक है। इस टेंडन के माध्यम से मसल्स जुड़ी हुई है और ये जो मसल्स है, मसल्स आगे ये स्टार्ट हो रही है तो मसल्स को काट दिया गया है। मसल्स को क्या कर दिया गया है, काट दिया गया है, ठीक है ना। ऐसी लंबी लंबी मसल्स रहती है। तो जैसे ही हमने मसल्स को काटा आगे तो हमने क्या चीज देखी, ये skeletal muscle का हिस्सा स्टार्ट हो गया है। उम्मीद है इमेजिन कर पा रहे होंगे, खासकर वो लोग जल्दी इमेजिन कर लेंगे जो लोग नॉनवेज खाते हैं ना, उन्होंने कच्चा मांस देखा होगा, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। skeletal muscle, इस पूरे जो skeletal muscle जो कि एक तरह का ऑर्गन हम कह सकते हैं, हर एक skeletal muscle अपने आप में एक ऑर्गन होता है, हर एक बॉडी का अलग, ठीक है ना। इसके ऊपर एक पूरी कवरिंग होती है जिसको हम कहते हैं एपीमाइसियम। बहुत ध्यान से बेटा, ठीक है। तो मैं अगर इस डायग्राम को थोड़ा सा यहां करता चलता हूं, ठीक है, इसको मैं ऐसा गोल कर लेता हूं जिससे कि आपको चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। सबसे ऊपर की कवरिंग क्या है, एपीमाइसियम। तो ये हो गया क्या, एपीमाइसियम। एग्जाम में चाहे तो आप इस तरह का डायग्राम बना सकते हैं, ठीक है। ये पूरा क्या है, skeletal muscle है। ये पूरा क्या है, skeletal muscles है। अब इस पूरा जो skeletal muscle है इसके अंदर बहुत सारे ना ग्रुप होते हैं, किसके, फैसिकल्स के। देखो ये एक ग्रुप, ये दूसरा ग्रुप, मतलब ग्रुप नहीं बहुत सारे, इनको हम फैसिकल्स बोलते हैं। ये जो एक फैसिकल, दूसरा फैसिकल, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, इसके अंदर ना बहुत सारे फैसिकल्स होते हैं। क्या होते हैं, फैसिकल्स। फिर से दोहराएंगे, बहुत सारे फैसिकल्स होते हैं। तो अगर कोई तुमसे पूछेगा, अगर कोई तुमसे पूछ रहा है कि बताओ भैया skeletal मसल्स किसका बना होता है, तो तुम लोग पहले जवाब दोगे skeletal muscle is the group of fascicle या bundle of fascicle, is made up of bundle of fascicles. <coughs> Sorry, skeletal muscle fascicles के बहुत सारे बंडल से मिलके बनता है, या बहुत सारे फैसिकल से मिलके बन रहा है। बहुत सारे फैसिकल से मिलकर के हमारा skeletal muscle बनता है। तो ये जो ग्रुप है, अभी फैसिकल पे कहानी खत्म नहीं हुई है। अब क्या किया गया है, एक फैसिकल को पकड़ करके बाहर खींचा मैंने, ठीक है, कि देखे तुम्हारे अंदर क्या है। बात समझ में आई? तो मैंने एक फैसिकल को पकड़ के बाहर खींचा, तो ये वही फैसिकल है। इसके ऊपर, फैसिकल के ऊपर की जो ये फैसिकल है, इसके ऊपर की जो सबसे ऊपर की कवरिंग है, यानी कि मैं यहां पर थोड़ा सा चेंज करता हूं और ये इसको फैसिकल बोल दिया, ठीक है। अब इसके ऊपर की जो सबसे ऊपर की परत है, ये एपिमाइसियम थी। फैसिकल के ऊपर की सबसे ऊपर की परत को हम लोग क्या कहेंगे, पेरीमाइसियम। क्या कहेंगे, पेरीमाइसियम।
जरा सा भी कंफ्यूजन हो वीडियो पॉज कर लेना, ठीक है, और फिर रिपीट करना। तो स्केलेटल मसल्स बहुत सारे फेसिकल्स का ग्रुप होता है। हमने इस फेसिकल को बाहर खींचा, देखें तुम्हारे अंदर क्या है। हमने क्या देखा कि फेसिकल के अंदर भी बहुत सारे किसी चीज के ग्रुप हैं, और वो हमने क्या देखा, फेसिकल्स के अंदर, ये जो फेसिकल है इसके अंदर मसल्स फाइबर, यानी कि जो एक्चुअल में मसल सेल्स होते हैं, जैसे बॉडी का सेल्स होता है, किडनी का जो फंक्शनल यूनिट क्या थी, नेफ्रॉन थी, लिवर की फंक्शनल यूनिट क्या थी, हेपेटोसाइट्स थे, वैसे ही इस फेसिकल के अंदर जाकर के हमको मसल सेल्स मिलते हैं। यानी कि बहुत सारे मसल सेल्स मिल करके, ये एक मसल सेल, दूसरा मसल सेल, तीसरा सेल, चौथा सेल, पांचवा सेल, यानी कि मसल सेल्स को ही हम लोग क्या कहते हैं, मसल्स फाइबर। ये एक बहुत बड़ा बच्चों में कंफ्यूजन पैदा कर देता है। मसल सेल्स कह लो, मसल फाइबर कह लो, इन्हीं को हम लोग मायोसाइट्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मायोसाइट्स। तो मसल सेल्स के कई सारे नाम हैं। तो हमने क्या पाया, फिर से हमने क्या पाया कि जो फेसिकल है वो बहुत सारे किससे बना हुआ है, बहुत सारे मसल सेल से बना हुआ है, ठीक है। These are muscle cells, इनको मसल फाइबर भी कहते हैं, मायोसाइट्स भी कहते हैं। क्लियर हुई बात है यहां तक? तो fascicle is the group of muscle cells, skeletal muscle is the group of fascicles, ठीक है। दिमाग में नहीं समझ में आया तो फिर से, skeletal muscle is the group of fascicles, fascicle is a group of muscle cell. Muscle cells का ग्रुप होता है और बहुत सारे मसल सेल मिलकर के एक फेसिकल बनाते हैं। क्लियर हुआ? ये बड़ा कंफ्यूजिंग है बच्चों के अंदर, फिर से, ठीक है। अब हमने क्या किया, हमने देखा यार मसल सेल्स जो है ना, ये भी भाई गड़बड़ है कुछ, इसके अंदर भी कुछ दिख रहा है <laughs> इसके अंदर भी कुछ दिख रहा है। तो हुआ क्या भाई, ऑब्वियस ही बात है, रुका थोड़ा जाएगा। हमने फिर उसके अंदर जो दिख रहा था ना उसे खींचा, तो उसके अंदर भी पाइप जैसी एक चीज बाहर निकल के आई, और हमने देखा भाई इसके अंदर भी कुछ है, यानी कि जो मसल सेल्स हैं उनके अंदर भी कुछ चीज पाई जा रही है, ठीक है, जिनसे कि मसल सेल्स बना हुआ है। तो जो मसल सेल्स थे वो हमने क्या देखे, वो बने हुए हैं ढेर सारे मायोफाइब्रिल से। किससे बने हुए हैं? ढेर सारे मायोफाइब्रिल मायोफाइब्रिल से। मायोफाइब्रिल्स क्या है, डिटेलिंग करेंगे, आराम से करेंगे, ठीक है। यह जो मायोफाइब्रिल है यही मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कराने में हेल्प करती है, ठीक है। जैसे कि सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी जनरेट करने में हेल्प करता है, तो मसल सेल्स के अंदर जो मायोफाइब्रिल नाम के फिलामेंट्स पाए जाते हैं, फिलामेंट्स क्यों कहा गया, क्योंकि लंबे लंबे होते हैं ये इसको कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करते हैं। तो उम्मीद है यहां तक आपको बातें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। अब देखो, ठीक है, हमारा क्या हो गया था, पेरीमाइसियम तक हो गया था। क्या हो गया था? पेरीमाइसियम फेसियल की है और एपीमाइसियम इस skeletal muscle की है। जो मेरा मसल सेल्स है ना, इसके ऊपर भी एक परत पाई जाती है, जिसको कि देखो मैंने क्या किया यहां पर, इस फेसिकल को बाहर खींचा, बाहर खींचने के बाद मैंने मसल सेल्स को बाहर खींचा। मसल सेल्स को जब मैं बाहर खींचता हूं, ठीक है, तो इसके ऊपर जो सबसे ऊपर की परत है उसको क्या कहा गया है, एंडोमेसियम, और उसके अंदर सार्कोलेमा होता है। सार्कोलेमा मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन। हर सेल का अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, तो मसल सेल्स का प्लाज्मा मेम्ब्रेन किसके अंदर है, this endomysium के अंदर। यानी कि मसल सेल्स के ऊपर एक परत पाई जाती है जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोमाइसियम। ये परतें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एंडोमाइसियम। तो सेल के ऊपर भी एक परत पाई जाती है, फेसिकल के ऊपर भी एक परत पाई जाती है, और पूरे के पूरे skeletal muscle के ऊपर भी एक परत पाई जाती है। क्लियर हुई बातें? तो इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखें अगर हम लोग, तो ये मैंने एक सेल खींच लिया, देखो ये पूरा फेसिकल है, फेसिकल के अंदर बहुत सारे मसल सेल्स बने हुए, मसल सेल्स के अंदर बहुत सारे अपने क्या है, ये देखो गोल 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 गोल, ये क्या है, these are myofibrils. Myofibril के जो है उसके अंदर क्या पाए जाते हैं, बहुत सारे रेशे टाइप के फिलामेंट्स पाए जाते हैं, जो हम आगे पढ़ेंगे, जो कि क्या होते हैं, एक्टिन और मायोसिन होते हैं। इसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, मायोफाइब्रिल के डिटेलिंग आगे करेंगे। फिलहाल सिर्फ यहां तक समझें कि मसल सेल्स के अंदर मायोफाइब्रिल नाम का एक खास चीज पाई जाती है जो किसी और सेल्स में नहीं होती, केवल मस्कुलर सेल्स के अंदर होती है, जो इसको कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने में हेल्प करती है। ठीक है, तो चलो थोड़ा सा रिवाइज करें, चलें वापस। बहुत सारे मायोफाइब्रिल मिलके क्या बनाते हैं, मतलब सेल्स के अंदर बाकी चीजें तो हैं ही, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस, वो सब चीजें तो हैं ही। तो जो मसल फाइबर है या मसल सेल्स है वो किससे मिलके बना होता है, बहुत सारे मायोफाइब्रिल से। तो रिपीट कर रहा हूं मैं, ग्रुप ऑफ मायोफाइब्रिल्स फॉर्म, क्या फॉर्म करता है, मसल सेल। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मसल फाइबर भी कहते हैं।
इसी को हम लोग क्या कहेंगे? मायोसाइट्स भी कहेंगे। तो नाम बेटा पक्के से क्लियर कर ले, मायोसाइट, गलत होगी स्पेलिंग, ठीक है। आगे आते हैं। अब जो मसल सेल्स है, मसल सेल्स के ऊपर देखो यहीं पे क्लियर कर देता हूं, इसके मसल सेल्स के ऊपर एक परत पाई जाती है, लेयर। उस लेयर का नाम क्या है? एंडोमाइसियम। क्या नाम है? ठीक है, ध्यान से, जहां लगे दिक्कत आ रही है वीडियो को पॉज कर लेना। फिर ग्रुप ऑफ मसल सेल्स, जो group of muscle cells form, क्या फॉर्म करते हैं? क्या फॉर्म करते हैं? फैसिकल्स। ये सेल्स के ग्रुप हैं, ये क्या बना रहे हैं? फैसिकल्स बनाते हैं। ठीक है, क्या बना रहे हैं? फैसिकल्स। फैसिकल्स के ऊपर की जो लेयर होती है, ठीक है, फैसिकल के ऊपर जो लेयर है, इस लेयर का नाम क्या है? पेरीमाइशियम। क्या नाम है? पेरीमाइशियम। क्लियर हुआ? Perimysium layer. अब बहुत सारे फैसिकल मिलकर के ग्रुप या बंडल्स ऑफ फैसिकल्स फॉर्म क्या बनाते हैं? Skeletal muscle. क्या बनाते हैं? Skeletal muscles. और इसके ऊपर के लेयर को क्या कहा जाता है? ठीक है, क्या बना रहे हैं? ये skeletal muscle बन गया, इसके ऊपर के लेयर का क्या नाम है? एपीमाइसियम। क्या कहते हैं इसको हम लोग? Epimysium layer. तो बेटा शुरुआत में तो बच्चे को यहां तक ही समझने में आफत होती है, अगर आप ये लोग समझ गए तो बहुत अच्छी बात है। ये देखो ध्यान से देखो, इसको जब बाहर खींचा है तो जो एक एक सेल है ना, हर एक सेल के पास अपनी खून की सप्लाई है और अपनी न्यूरॉन की सप्लाई है। ठीक है, यानी कि न्यूक्लियस वगैरह तो होता ही है, मोटर न्यूरॉन खुद का अपना एक डायरेक्ट कनेक्टेड है न्यूरॉन से, और खुद की क्या है? ब्लड सप्लाई है। हर एक सेल के पास अपनी खुद की ब्लड सप्लाई और न्यूरॉन सिस्टम होता है कि कौन किसको कॉन्टेक्ट करना है, किसको नहीं करना है। ऐसा भी हो सकता है कि इस पूरे ग्रुप में कुछ सेल कॉन्टेक्ट कर रहे हो, कुछ सेल ना कर रहे हो, डिपेंड करता है सिग्नल कैसा आया है। तो उम्मीद कर रहा हूं ये वाला पार्ट आपको यहां से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो वीडियो को पॉज करें, फिर से समझें कि क्या चीज मिलके क्या बन रही है और पूरा skeletal muscle किस तरह से मिलके बना हुआ है, और हमारा जो मसल सेल्स है, मसल फाइबर, उसके अंदर क्या आएगा? मायोफाइब्रिल, जो कि हमारा मेन कंपोनेंट है। इस मायोफाइब्रिल का ही रोल रहता है कॉन्ट्रैक्शन में, जो कि हमारा आगे के जो लेक्चर्स होंगे उसमें कवर किया जाएगा। उम्मीद है ये क्लियर हो गया होगा।
ओके, तो क्लियर हो गया ये, उम्मीद है ये क्लियर हो गया होगा। और अगर कोई पर्टिकुलर पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है, दिक्कत दे रहा है, तो जस्ट कमेंट मी, मुझे कमेंट करें इस वीडियो के नीचे ज़्यादा कमेंट करते हैं और मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई करूँगा, उसको आंसर देने का पूरा प्रयास करूँगा। अब हम चलते हैं आगे, थोड़ा सा बढ़ते हैं। मतलब जैसे कि मैंने कहा यहाँ तो हमने ये समझ लिया, ये चीज़ समझना, ये तो लिखनी लिखनी है। अब इसमें लिखना कैसे है, डायग्राम समझ में आ गया और ये बात तो लिखनी लिखनी है। कुछ और बातें जब histology आएगा तो क्या लिखना है, ये थोड़ा सा और एक डायग्राम है जो समझाने के पर्पज से है। क्या समझाना चाहता हूँ इसमें, देखो शुरुआत में जब हम एम्ब्रियो फीटस होता है तो इस टाइप से सेल्स होते हैं, फिर ये सेल थोड़े से बड़े होते हैं, ठीक है, फिर ये थोड़े से और बड़े होते हैं। अब ये इमेच्योर मसल फाइबर्स हैं, फिर ये पूरे के पूरे बड़े हो जाते हैं, लगभग लगभग 30-30 सेंटीमीटर के लंबाई में होते हैं। 30 सेंटीमीटर समझ रहे हो, लगभग एक एक फीट की लंबाई के सेल्स होते हैं, समझ रहे हो, इतने लंबे लंबे, ठीक है। और सिलेंड्रिकल होते हैं, आगे जाकर के कुछ ऐसे हो जाएंगे, सिलेंड्रिकल रहते हैं ये, ठीक है ना। और इसी के अंदर ना धारियां देख रहे हो, जो है स्ट्राइएटेड एक वर्ड आया था स्टार्टिंग में, ठीक है, ये धारियां हैं, काली सफेद काली सफेद, ये तो धारियां दिखाई दे रही हैं। इन धारियों को डिटेल में देखेंगे तो इस तरह से हमको ये कुछ दिखाई पड़ता है। क्लियर है। अब लिखना कैसे है इसमें, अब इसमें लिखना कैसे है? अच्छा देखो यहां पर एक और चीज मैं बताना चाह रहा था। छोटे से जब एम्ब्रियो है तब इस एम्ब्रियो में जो सेल्स होते हैं वो कौन से होते हैं, मायोब्लास्ट सेल्स होते हैं। तभी से एक मायोसैटेलाइट सेल इसके साथ चिपका रहता है, मायोसैटेलाइट सेल्स, ठीक है ना। इसका मेन काम क्या रहता है, मायोसैटेलाइट का रिपेयर वगैरह करता रहता है इसको, ठीक है ना, और कुछ खास काम नहीं है। अब लिखना कैसे है, each skeletal muscle is separate organ. हर एक स्केलेटल मसल्स जो है वो एक अलग ऑर्गन है, है तो ऑर्गन ही, तो हम हर किसी को एक अलग ऑर्गन की तरह डील करेंगे, यानी कि जितने भी skeletal muscle है वो सबके सब एक अलग ऑर्गन की तरह देखे जाएंगे या समझे जाएंगे, ठीक है। यानी कि एक skeletal muscle के अंदर, ऑर्गन के अंदर क्या क्या पाया जाता था, फेसिकल्स थे, सेल्स थे, वो तमाम चीजें जो अभी हमने पढ़ी। Composed of hundreds to thousands of cells, यानी कि ऊपर जो हमने एक स्ट्रक्चर देखा उसके अंदर 100 से लेकर के अगर छोटा मसल है और थाउजेंड सेल्स तक हो सकते हैं, which are called muscle fibres. इनको हम लोग मसल फाइबर्स या मसल सेल्स या मायोसाइट्स भी कहते हैं। नाम का बड़ा कंफ्यूजन है बच्चों में। Because of their elongated shape, ठीक है ना। तो फाइबर क्यों कहा गया है या साइट क्यों लगा है, क्योंकि ये इलोंगेटेड लंबे लंबे होते हैं, मैंने बताया इसका अंत ऐसा होगा, लंबे लंबे से होते हैं, इसीलिए इनका शेप कैसा है, इलोंगेटेड है, इसीलिए हम इसे फाइबर बोलते हैं। Thus muscle cells and muscle fibres are two terms for the same structure. एक ही स्ट्रक्चर है, यानी कि सेल है मसल का, उसको चाहे मसल सेल कह लो चाहे मसल फाइबर कह लो। फाइबर क्यों बोला गया है, क्योंकि ये लंबे लंबे होते हैं धागे जैसे। आगे आते हैं, skeletal muscle cells are elongated और ट्यूबुलर, ये लंबे लंबे होते हैं, देखो ट्यूब शेप के हैं ना, गोल गोल शेप के हैं। They have multiple nuclei, very important. ये इकलौता एक ऐसा सेल है, ठीक है, जिसके अंदर मल्टीपल न्यूक्लियाई, बहुत सारे न्यूक्लियाई, देख रहे हो ये न्यूक्लियस 1 2 3 4 5, इसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं, क्योंकि इसको काम बहुत ज्यादा करना होता है तो इसीलिए कई सारे न्यूक्लियस के अंदर पाए जाते हैं। तो ऐसा कौन सा सेल है हमारी बॉडी में जो मल्टी न्यूक्लिएट होता है, यानी कि एक न्यूक्लियस से ज्यादा पाए जाते हैं? तो ये आपका आ गया एक एमसीक्यू का सवाल, वो हमारा कौन सा हो गया? मसल सेल्स हो गया। और ये कहां लोकेट होते हैं? पेरिफेरी ऑफ the cell, क्योंकि बीच में तो इसके क्या भरे हुए हैं, मायोफाइब्रिल्स भरे हुए हैं, तो पेरिफेरी किनारे किनारों पर ये न्यूक्लियस रहते हैं। Skeletal muscle is striated, धारीदार होता है, that is it has alternating pattern of light and dark band. तो ये सारे पॉइंट आपको जब histology वाला पार्ट आएगा तो लिखना पड़ेगा। Skeletal muscle also contain connective tissue surrounding muscle fibres and blood vessels and nerves. इसके अंदर कनेक्टिव टिश्यू भी पाए जाते हैं जो इसको सराउंड करते हैं ना। क्या क्या सराउंडिंग वाले कौन कौन से? एपीमाइसियम, एंडोमाइसियम, पेरीमाइसियम। ये सारे जो कनेक्टिव टिश्यू जो सराउंड कर रहे हैं, ये कनेक्टिव टिश्यू भी इसके अंदर पाए जाते हैं। Fascia is a sheath, sheath मतलब एक कवरिंग होती है ऑफ स्ट्रिंगी, ध्यान देना, fascia, FASCIA, fascia is not fascicle, ठीक है, यहां कंफ्यूज, फैसिकल अलग है, फैसिया अलग है। फैसिकल क्या है? ग्रुप ऑफ सेल्स है, और जो फैसिया है वो परत है, शीथ है, परत है, ठीक है ना, रेशेदार होती है, रेशे जैसे रहती है। Connective tissue that surrounds every part of your body. ये जो फैसिया है ना, हमारी बॉडी की हर लेयर को कवर करता है, ठीक है। उसी के अगर हम उदाहरण देखें, it provide support to your muscles, tendon, ligaments, tissues, organ, nerve, joints and bones. तो फैसिया एक परत होती है जो हमारी पूरी बॉडी में पाई जाती है, इसका मेन काम सपोर्ट का है और ये हर जगह होती है। यहां पे इसका जिक्र क्यों हो रहा है? क्योंकि 3 लेयर्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू, यानी कि फैसिया की बात हो रही है, 3 लेयर होती है कनेक्टिव टिश्यू की फैसिया की, एक्सटेंड फ्रॉम the fascia. वो जो 3 परतें थी, पेरीमाइसियम, एंडोमाइसियम और एपीमाइसियम, वो जो 3 परतें थी वहां से 3 लेयर एक्सटेंड बाहर की तरफ आती हैं to protect and strengthen skeletal muscle. Sorry उल्टा हो गया ये। 3 layers of connective tissue extend from fascia, मतलब उसके ऊपर की जो परत होती है फैसिया, उसमें से 3 परतें निकलती हैं, सबसे ऊपर वाले से अलग, नीचे वाले से अलग, फिर नीचे वाले से अलग, ठीक है। उस फेसिया से ही वो जो परतें निकलती हैं, ठीक है, कौन कौन सी? Epimysium, perimysium and endomysium, fascia से ही निकलती हैं ये extend. 3 connective tissue extend from the fascia, fascia से ही एक्सटेंड हो रही है, मतलब निकल रही है एक तरह से। All 3 connective tissue layers may extend beyond the muscles, very important. ये तीनों की तीनों जो परतें होती हैं ये बियॉन्ड मसल्स, मसल्स के बाहर तक होती होती चली जाती हैं, ठीक है, form a rope like tendon, और अल्टीमेटली क्या हो गया है, एक टेंडन बना देती है। यानी कि अगर हम बात करें ये लेयर, ये लेयर और ये लेयर, ये पूरी पूरी बाहर तक आ गई है, तो यहां तक तो एंड हो गया इसका, ठीक है ना, यहां तक इसका एंड हो गया। अब ये तीनों लेयर यहां पर जाकर के मिल जाती हैं और एक खास तरह का स्ट्रक्चर बना लेती हैं जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, टेंडन, और जुड़ जाती हैं। तो देख रहे हो इसके ऊपर की कवरिंग भी है और यहां पे जब जाके जुड़ा हुआ है, इसलिए पूरा प्रॉपर कनेक्शन है, मसल्स ऐसे टूटती फूटती नहीं जल्दी इसलिए, ठीक है। रोप लाइक रस्सी के टाइप का एक स्ट्रक्चर बना लेती है, जिसे हम टेंडन कहते हैं, that attaches a muscles to the periosteum of bone. तो एक्चुअल में देखा जाए तो टेंडन है क्या, फैसिया का ही पार्ट है, ठीक है। और फैसिया की तीन परतें कौन सी है मसल्स के ऊपर जो पाई जाती हैं, एपिमाइसियम, पेरीमाइसियम और एंडोमाइसियम। ये बात समझ में आ रही होगी। यहाँ पे भी कई बार बच्चे जब पढ़ते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ध्यान से इन चीजों को समझना है, ठीक है। एपिमाइसियम, पेरीमाइसियम, एंडोमाइसियम फैसिया का ही हिस्सा है या फैसिया ही है। ये आखिरी तक होती होती चली जाती है और आखिरी में जाके तीनों मिल जाती हैं और क्या बना लेती हैं, टेंडन बना लेती हैं, जो कि बोन से जाके जुड़ जाती है। खत्म, क्लियर है। तो ये बातें आपको इसके histology में लिखनी पड़ेंगी। अब कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपको यहां बताने पड़ेगा। histology पढ़ रहे हो तो सब बताना पड़ेगा। मसल टर्मिनोलॉजी ये भी इसी का ही हिस्सा है, अलग से पॉइंट नहीं है ये। जैसे कि मायोफाइबर, मायोसाइट, ये मसल सेल्स के नाम है। सार्कोलेमा यानी कि the plasma membrane of a muscle cells, जो मसल सेल्स का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसको स्पेशल नाम सार्को है ना, कि मायो मसल्स का है तो सार्कोलेमा बोल देते हैं, कंफ्यूज मत कर जाना। There are specialised invaginations, ध्यान से, there are specialised खास तरह के इन्वेजिनेशंस मतलब वो होते हैं, मतलब कि जो हमारे प्लाज्मा मेम्ब्रेन ना ऐसे जारी जारी फिर ऐसे हो जाएगी इस टाइप से। इन्वेजिनेशन मतलब ये जो अंदर की तरफ मुड़ाव आ गया है इसको इन्वेजिनेशन कहा जाता है। देखो हम लोग देख सकते हैं कि जो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जारी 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 और यहाँ पे हल्की सी मुड़ गई इस टाइप से, तो इसे खोल दिया गया है, इसको ऐसे पूरा बंद कर देंगे तो ये इस टाइप से एक अंदर की तरफ से बंद कर दो तो अंदर की तरफ ऐसा क्या करती है, ये घूम जाती है, जिसकी वजह से यहाँ का पार्ट अलग हो जाता है और ये पार्ट अलग हो जाता है। इनके बीच बीच के कनेक्शन को ब्रेक करता है। ये क्यों ब्रेक करता है समझेंगे आगे। ये जो अंदर झुक गया है, अंदर की तरफ चला गया है, इसको इन्वेजिनेशन को, इसको हम लोग क्या नाम बोलते हैं, जो ट्रांसवर्सली यानी कि लंबा लंबा चला जाता है across the cell, this invagination known as T tubules. बेटा मार्क करेंगे, टी ट्यूब्यूल का जिक्र आगे आएगा ना, टी कहते हैं, जैसे इस टाइप टी जैसा लग रहा है ना, ये ट्यूब्यूल ट्यूब टाइप का स्ट्रक्चर और टी शेप का है। कहां से बना है वो, सार्कोलेमा से बना है, ठीक है। इसका क्या रोल है आगे पढ़ेंगे। Short for transverse tubule, transverse tubules को हम लोग टी ट्यूब्यूल कह देते हैं। तो ये टी ट्यूब्यूल को आपको यहां दिमाग में रखना है, इसका जिक्र आगे आएगा, ठीक है। Then sarcoplasm, sarcoplasm मतलब cytoplasm of the muscle cells, sarcoplasm को साइटोप्लाज्म कहते हैं।
नेक्स्ट क्या है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम मतलब endoplasmic reticulum of muscle cells. It store calcium, very important. ये कैल्शियम बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसके लिए, मसल कॉन्ट्रैक्शन में, which is essential in muscle contraction. फिर है सार्कोसोम, राइबोसोम को सार्कोसोम कहा गया था, सॉरी सार्कोसोम क्या है, mitochondria of the muscle cells. Sarcomere contractile और functional unit of muscles. Sarcomere को अभी हम देखेंगे जब हम मायोफाइब्रिल के अंदर पढ़ेंगे तब सार्कोमेयर और अच्छे समझ में आएगा। साइटोसोल खैर हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया, अच्छा cyte is energy production, mitochondria जहां पे एनर्जी बनती है। न्यूक्लियस कंटेन जेनेटिक मटेरियल, ठीक है, ये बातें पता थी। तो ये सार्कोसोम, सार्कोमेयर, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सार्को सार्को वर्ड या मायो वर्ड कहीं पे भी आता है तो समझ जाओ किसका जिक्र हो रहा है, मसल्स का जिक्र हो रहा है। क्लियर है बातें? ठीक है, तो अब हम थोड़ा सा इसको स्ट्रक्चर वाइज डिटेल में देखते हैं। तो देखो ये जो पार्ट था टर्मिनोलॉजी, मसल टर्मिनोलॉजी, ये पार्ट आप चाहें तो यहां से हटा सकते हैं, ठीक है, नॉलेज के लिए है ये, लेकिन पता होना चाहिए। मतलब जब आप आंसर लिखेंगे histology का तो सीधा यहां से लिखते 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 उसके बाद टर्मिनोलॉजी हटा सकते हैं। टर्मिनोलॉजी इसलिए बीच में दे दी क्योंकि हम आगे जब इसको पढ़ाऊंगा तो ये कुछ वर्ड हैं जो बार बार आएंगे। सीधा सीधा आप फिर स्ट्रक्चर पे आ जाएंगे, ये स्ट्रक्चर भी histology का ही हिस्सा रहेगा, ठीक है। आगे आते हैं, तो क्या कह रहा है, skeletal muscle is designed as a bundle within bundle. Bundle के अंदर बंडल होता है, हमने देख ही लिया जो skeletal muscle है वो बंडल के अंदर बंडल, बंडल के अंदर बंडल, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। The entire muscle is surrounded by connective tissue called epimysium. पूरा का पूरा जो वो है skeletal muscle है, सबसे ऊपर एक लेयर पाई जाती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एपीमाइसियम। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ रही होगी। अब ये डायग्राम सबसे ऊपर क्या है, एपीमाइसियम, ठीक है। The muscle is made up of smaller bundles known as fascicles. अब जो मसल है वो छोटे छोटे बंडल से मिलकर बना होता है, जिसको हम फैसिकल कहते हैं, बता चुका हूं मैं ऊपर। Fascicles are actually bundles of individual muscle cells. Fascicle जो खुद बंडल है किसका, मसल सेल्स का। These bundles are surrounded by connective tissue sheath called perimysium. जो फैसिकल्स है उसके ऊपर की जो परत होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, पेरीमाइसियम कहते हैं। क्लियर होती जा रही है बातें? तो यही सब बातें हैं जो आपको एक्सप्लेन करनी है। Okay, each fascicle is made up of several muscle cells known as myocytes. हर एक फैसिकल बहुत सारे मसल सेल से मिलकर बना होता है, जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं, मायोसाइट्स कहते हैं। यानी कि यहाँ पे जो मैं ये बात बता रहा हूं बेटा, इसकी जगह पर आप अगर ये बात भी लिख देंगे ना, ये चीज इसके ऊपर की लेयर के बारे में, यही चीज है ये, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने ऐसे बता दिया, वहां पे लिखा हुआ है ये।
मतलब एक्सप्लेन कर दिया मैंने पहले ही, ठीक है। Each muscle cell is surrounded by connective sheath known as endomysium. Muscle cells के ऊपर एक परत पाई जाती है, उसे हम एंडोमाइसियम कहते हैं। This sheath is very important in the physiology of muscle contraction. ये परत का बहुत बड़ा रोल होता है, ये एक सेल को दूसरे सेल से इंसुलेट कर देती है। अगर एक सेल के पास सिग्नल आया है तो दूसरे के पास नहीं जाएगा। मैंने क्या कहा था, हर एक सेल अपना अपना काम करता है, ठीक है। Because it electrically insulate the individual muscle cell from each other. किस मसल सेल के पास सिग्नल गया उसी के पास जाएगा, ऐसा नहीं कि सबके पास एक साथ चला जाए। अगर इंसुलेशन नहीं होगा तो एक के पास सिग्नल गया, इलेक्ट्रिसिटी है ना, पूरे में फैल जाएगी, हमारा पूरा एकदम जैसे दौरे वगैरह पड़ते हैं ना, पूरी मसल्स एक साथ एक्टिवेट हो जाती हैं, तो इस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। At the end of muscle, all of the connective tissue sheath, epimysium, perimysium and endomysium converge to form tendon. मैंने बताया आखिरी में जाके तीनों लेयर्स आपस में चिपक जाती हैं, ठीक है, और will connect the muscle to its attachment site, वहां पर जाकर जुड़ जाती हैं। तो कहीं ना कहीं वही सब बातें हैं, ये पॉइंट और वो पॉइंट ऑलमोस्ट मैच होते हुए नजर आ रहे हैं मेरे को। ये जो बात यहाँ बता दी, ठीक है ना, ये लिख के भी इतना काम भी हो जाएगा, ठीक है। वो सारी बातें वही रिपीट हो रही है यहाँ पे अलग तरीके से। Each muscle fibre contain all of the organelles. हर एक मसल सेल्स के अंदर हर प्रकार की ऑर्गेनल्स होती है that we find in the other cells. जो दूसरे सेल्स में पाई जाती हैं सेल ऑर्गेनल्स, वो मसल सेल्स के अंदर भी पाई जाती हैं। Although these organelles are the same as in the other cells, they are given special name. ये ऑर्गेनल्स तो सेम ही है, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, सब चीजें, लेकिन इनको स्पेशल नाम दिया गया है, ठीक है। तो ये सब बातें कहीं ना कहीं रिपीट हो गई पिछली बार वाली। तो स्ट्रक्चर को आप ऐसे भी एक्सप्लेन कर सकते हो, जो ऊपर मैंने बताया वैसे भी एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। ये कहीं ना कहीं रिपीट हो रहा है, जो आपको लग रहा है कि रिपीट हो रहा है उसको पॉइंट को आप सिंगल पॉइंट बना के रखेंगे, ठीक है, उसको दो दो बार नहीं लिखेंगे। ये नोट क्या बोल रहा है, the prefix sarco और मायो, तो ध्यान रखना कई बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं। अगर कहीं शब्द आ गया सार्को या मायो कहीं पहले लगा हुआ है, इसका मतलब मसल्स की बात हो रही है। Therefore if you see a word with either of these prefixes, sarco या मायो वर्ड कहीं लिखा हुआ मिल जाए तो समझ जाना मसल्स की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? मसल्स की बात हो रही है। क्लियर? अरे क्लियर? कहां आ गए? मायोफाइब्रिल में। पानी वानी डाल लो मुंह पे, पानी पी लो। मायोफाइब्रिल और समझाऊंगा आज, ठीक है ना। मायोफाइब्रिल भी histology के अंदर आएगा, समझाना पड़ेगा मायोफाइब्रिल को, ठीक है ना। इवन यहां तक कि इसका क्वेश्चन अलग से भी आ सकता है, ठीक है। तैयार हो? चलें आगे। चलो, तो मायोफाइब्रिल्स हमने देखा था, ये मेरे पास क्या है, पूरा का पूरा एक सेल है। ये क्या है, एक सेल है। सेल के सबसे ऊपर की परत, अच्छा परत नहीं दिखा रखी है यहां पर, सार्कोलेमा दे दिया सीधा, क्या दे दिया है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिखा रखा है, ठीक है ना। इसके ऊपर एक और परत होती है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोमाइसियम कहते हैं, ठीक है ना। तो सबसे ऊपर की परत सार्कोलेमा है, और ये देखो यही जो सार्कोलेमा है ये अंदर अंदर तक चला जाता है, इस तरह कट मार देता है ये, ठीक है। ये अंदर क्या है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये देखो ट्यूब टाइप की स्ट्रक्चर है, इसके अंदर भर भर के कैल्शियम भरा हुआ है। अब इसके अंदर जो ये एक एक स्ट्रक्चर है ये क्या है, मायोफाइब्रिल है। बीच में क्या भरा हुआ है, सार्कोप्लाज्म भरा हुआ है, ये माइटोकॉन्ड्रिया फंसे हुए हैं। अगर मैं एक मायोफाइब्रिल को बाहर खींचता हूं, क्या करूं, बाहर खींचता हूं मैं, ठीक है, तो मैं क्या देखता हूं कि इसके अंदर मेरे को कुछ इस टाइप का पैटर्न नजर आता है, ठीक है, एक पतले पतले, एक मोटे मोटे बैंड, ठीक है। तो जो मोटा वाला है उसको थिक फिलामेंट कहते हैं, मतलब मोटे वाले धागे, और जो पतले धागे हैं उसको हम लोग थिन फिलामेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, थिन फिलामेंट। तो इसको आप बेटा याद रखोगे, ठीक है। जैसे ये बच्चा कंफ्यूज हो, थिन है ना, एक्टिन, थिन और थिन, ठीक है ना, ऐसे टर्मिनोलॉजी को मिला लोगे। जो थिन है वो एक्टिन है, थिन थिन इन इन आ रहा है ना इसमें, थिक में मायोसिन कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा। अगर थिन एक्टिन है तो मायोसिन थिक हो जाएगा। इस तरह से आपको याद कर लेना कि दोनों में डिफरेंस को आता है, ठीक है। ये देखो, एक तो इसकी फंक्शनल यूनिट है, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्शन का काम करती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सार्कोमेयर। अब इसको डिटेल में देखते हैं हम लोग। जो मैंने इसको बाहर खींचा तो मेरे को इस टाइप का जो पैटर्न नजर आया है, ठीक है, तो उसको और डिटेल में स्टडी करना था, हमने पूरा का पूरा बाहर ही खींच लिया उसे। आ जाओ भैया बाहर आ जाओ, ठीक है। तो मायोफाइब्रिल को एक्सप्लेन करना आना चाहिए, तो ध्यान से अगर हम देखें तो मायोफाइब्रिल के अंदर हमें ये कुछ पतले पतले ये एक्टिन थिन फिलामेंट दिखाई देते हैं और कुछ ये मोटे मोटे थिक फिलामेंट दिखाई दे रहे हैं। बात समझ में आ रही है? कुछ पतले पतले थिन फिलामेंट और कुछ मोटे मोटे थिक फिलामेंट। अब ध्यान रखना, जो ये जिगजैग लाइन है ये जेड डिस्क कहलाती है, ठीक है। दो जेड डिस्क के बीच का जो पार्ट है उसको हम लोग सार्कोमेयर कहते हैं, और यही क्या है, फंक्शनल यूनिट होती है। क्या होती है ये? फंक्शनल यूनिट, ध्यान से, ठीक है ना, क्लियर है। तो यहां पे अगर हम गौर से देखें आपको चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। मायोसिन हो गया, ये जो थिक फिलामेंट की जो पूरी लंबाई है यहां से लेके यहां तक, इसको हम लोग ए बैंड कहते हैं, ठीक है। और जो थिन फिलामेंट की जो लंबाई है यहां से लेकर के जो यहां तक की रहती है, सॉरी यहां से लेकर के जो यहां तक की है, ये I band कहलाता है, ठीक है ना। तो इसको थोड़ा सा और क्लियर करते हैं, नीचे वाले पार्ट पे आते हैं, ये देखो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो जो जेड लाइन है और ये दूसरी जेड लाइन है, तो एक्चुअली जो अंदर हम लोग देख पा रहे हैं कुछ स्ट्रक्चर हमें ये ऐसा दिखता है, इसकी भी डिटेलिंग करेंगे बाद में। तो जो थिक फिलामेंट है मायोसिन, वो कुछ ऐसा नजर आता है, इसमें ऐसे हुक टाइप से रहते हैं। ये हुक टाइप क्या करेगा, ये हुक लगे हुए ना, ये ऐसे खींचता है तो ये पास में आ जाता है, कॉन्टेक्ट कर जाता है, और रिलीज कर देता है वापस चला जाता है, खींचेगा तो पास में आ जाएगा।
तो मोटा मोटा दिख रहा है थिक फिलामेंट मायोसिन, पतले दिख रहे हैं थिन फिलामेंट एक्टिन, ठीक है ना। अब हम देख सकते हैं कि जेड डिस्क से ये थिन फिलामेंट यहां से लेके यहां तक है, यहां से लेके यहां तक है, यहां से लेके यहां तक है, ठीक है ना। लेकिन जो ये थिक फिलामेंट है यहां से लेके यहां तक है। तो जो ये थिक फिलामेंट का जोन देखें अगर हम लोग, ये देखो, ये यहां से लेके ये, क्लियर है। तो जो थिक फिलामेंट है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ए बैंड कहते हैं। क्लियर हो गया, इरेज कर देता हूं ताकि सारे दिखाने मेरे को। ओके, अब जितना ये थिक और थिन पहले से ही ओवरलैप हो रखे हैं, मतलब एक के अंदर एक है, उतना हिस्सा जोन ऑफ ओवरलैप कहलाता है, उतना हिस्सा जोन ऑफ ओवरलैप कहलाता है। नोट करते जाना, मैं इरेज भी करता जा रहा हूं क्योंकि मेरे को चीजें समझानी भी हैं। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं जितने हिस्से पे ओवरलैपिंग नहीं है, जितने हिस्से पे ओवरलैपिंग नहीं है उसको हम लोग एच जोन कहते हैं। जितने हिस्से पे ओवरलैपिंग नहीं है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एच जोन कहते हैं। क्लियर है, ये भी क्लियर हो गया। अब बचा हमारे पास क्या, I band. तो I band क्या है, यहां से जितना जितना I band यहां से लेकर के यहां तक, ये क्या कहलाएगा, I band, क्योंकि यहां पे क्या हो जाएगी, ओवरलैपिंग आ जाएगी। तो यही चीज है, जहां से ओवरलैपिंग होती है उसको छोड़ दो, यहां से लेकर के यहां तक, ये क्या कहलाता है अपना, I band कहलाता है। ये क्या कहलाता है अपना, I band, ठीक है ना। देखो यहाँ पे कर रखा है यहां से लेके यहां तक, तो जहां पे ओवरलैपिंग नहीं है वो I band, जहां मोटे वाला बैंड फ्री है ओवरलैपिंग नहीं है, सॉरी ओवरलैपिंग नहीं, जहां पर ये थिक बैंड जहां से लेके जहां तक है वो ए बैंड हो जाएगा। तो ये आपको दिमाग में रखना है, थिक बैंड किसको कहते हैं, थिन बैंड किसको कहते हैं, ये पूरा स्ट्रक्चर मायोफाइब्रिल में आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूं, ठीक है, फटाफट देखेंगे। जो थिक फिलामेंट का जोन है उसको हम लोग ए बैंड कहते हैं, यानी थिक फिलामेंट ए बैंड है। जो ये पतला वाला जो I band है उसको हम लोग थिन फिलामेंट है उसे हम I band कहते हैं। जितना ओवरलैप हो रखा है जोन ऑफ ओवरलैप, जितना विदाउट ओवरलैप है एच जोन कहते हैं, ठीक है। और बीच में एक लाइन होती है इसे हम एम लाइन भी कहते हैं। तो ये डायग्राम आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। अच्छा, जब डायग्राम ये स्ट्रक्चर मत बनाना, एग्जाम में कैसे बनाओगे मायोफाइब्रिल के डायग्राम को, तो मायोफाइब्रिल डायग्राम को स्केच पेन ले लो या कुछ भी ले लो, किस तरह से करोगे, जैसे मान लो ऐसे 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 कर दिया, फटाफट बता देता हूं मैं, या एक लाइन सीधी सीधी खींच दो, ठीक है, क्या कर दो, अरे ठीक है, एक लाइन ये खींची, एक लाइन ये खींची, इस टाइप से, ठीक है ना, कोई जरूरी नहीं है, बिल्कुल जिगजैग बनाओ आप। फिर बीच में क्या कर लोगे, एक मोटा स्केच का इस्तेमाल कर लोगे और एक मोटी लाइन डाल दोगे इस टाइप से, बन गया ये, ठीक है। फिर नाम देते चले जाओगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का नाम दे दोगे, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक का नाम दे दोगे, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक का नाम दे दोगे, तो नाम देते चले जाओगे इस टाइप से। बात समझ में आ गई? तो ये स्ट्रक्चर आपको दिमाग में सेट रखना है और इसी को अब हम लोग क्या करेंगे, आगे एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। इसी को हम लोग आगे क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। क्या बोल रहा है ये, अब मायोफाइब्रिल is cylindrical bundle, ये एक सिलेंड्रिकल बंडल होता है, हमको पता है मायोफाइब्रिल एक सिलेंडर जैसा है, सिलेंड्रिकल बंडल है। बंडल क्यों कहा गया है? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे थिक, ये देखो यहां पे ये गौर से, ये थिक फिलामेंट और ये थिन फिलामेंट, ठीक है, बंडल है ये भी। ये देखो ये थिक फिलामेंट, ये thin filament, thin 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 thin, ये थिक फिलामेंट, इनका बंडल है, थिक और थिन फिलामेंट का बंडल है ये। बंडल ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, ये जो थिक और थिन फिलामेंट है इसको हम लोग क्या नाम बोलते हैं? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, यानी कि एक्टिन एंड मायोसिन जो प्रोटीन, ये प्रोटीन है। Found within the muscle cells, there are several myofibril within each muscle cells. एक मसल सेल्स के अंदर बहुत सारे मायोफाइब्रिल होते हैं। It is the arrangement of contractile protein, ये कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन का अरेंजमेंट होता है with in the myofibril. Myofibril के अंदर जो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन का अरेंजमेंट होता है उसकी वजह से that cause the striated appearance, उसकी वजह से धारीदार अपीयरेंस आता है of skeletal and cardiac muscles का। तो एक्टिन और मायोसिन मसल जो प्रोटीन है, जो कि कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स होती है, उनका अरेंजमेंट इस प्रकार से, क्योंकि एक पतली धारी एक मोटी धारी है, उसकी वजह से हमें क्या दिखाई पड़ता है? धारियां दिखाई पड़ता है। मतलब एक पतला रेशा होता है, एक मोटा रेशा होता है, यानी कि हम कह सकते हैं एक प्रोटीन पतली है और एक प्रोटीन मोटी है। Myofibrils are composed of individual contractile protein called myofilaments. Myofibrils के अंदर जो कॉन्ट्रैक्टाइल, इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन को हम लोग क्या बोलते हैं? मायोफिलामेंट्स कहते हैं। These myofilaments are generally divided into thick and thin filaments. तो उसके अंदर जो फिलामेंट्स पाए जा रहे हैं उसका नाम क्या पड़ा? मायोफिलामेंट्स। तो ध्यान रखना बेटा, इधर देख लो, क्या ध्यान रखना है, कोई बोलेगा मायोफाइब्रिल, कोई बोलेगा मायोफिलामेंट, ठीक है, दोनों एक नहीं है। मायोफाइब्रिल सेल के अंदर पाया जाता है और मायोफाइब्रिल के अंदर मायोफिलामेंट पाए जाते हैं, ठीक है, आगे आ जाओ। और जो मायोफिलामेंट्स होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक्टिन और मायोसिन, ठीक है। जो ये कैसा होता है? एक्टिन थिन होता है, ठीक है, और ये कैसा होता है? थिक होता है, ठीक है। तो पतला होता है इसीलिए इसका बैंड कैसा बनता है? लाइट बैंड बनता है। इसका बैंड कैसा बनेगा? डार्क बैंड बनेगा, ठीक है। तो एक्टिन और मायोसिन का डिफरेंस आपको आना चाहिए 3-4 पॉइंट का। The thin filaments are composed of mainly protein known as actin. जो थिन फिलामेंट है वो एक्टिन का बना हुआ होता है। एक्टिन फिलामेंट्स are anchored, मतलब चिपका हुआ होता है into Z line of sarcomere. अच्छा सार्कोमेयर, तो देखो मैंने क्या बताया था, ये जो फंक्शनल यूनिट है, इस फंक्शनल यूनिट को हम लोग क्या बोलते हैं? सार्कोमेयर।
तो सार्कोमेयर के जेड लाइन पर कौन चिपका हुआ है? ये थिन फिलामेंट इससे डायरेक्ट एंकर्ड है, एंकर मतलब चिपका हुआ है। The thick myofilament are composed mainly of protein myosin. जो थिक फिलामेंट है वो मायोसिन से बना हुआ है। फिर कह रहा हूं यहां पे थिक थिन में कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी, तो थिक और थिन को लिख करके इसका डिफरेंस साथ साथ में लिखते चलोगे तो ये दिमाग में सेट हो जाएगा, ठीक है। Thick myofilaments are composed of mainly protein myosin. It is orderly overlapping of actin and myosin filament that give cardiac and skeletal muscles their striated appearance, light and dark band. तो फिर से वही वाली कहानी यहाँ पे रिपीट कर दी है, कौन सा था? स्ट्राइटेड, ये वाला। The orderly overlapping, जो एक के बाद एक ओवरलैपिंग हो रखी है एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट की, इसकी वजह से उसे लाइट और डार्क अपीयरेंस आते हैं, ठीक है ना। The A band is dark band and correspond to the length of bundle of myosin filament. A band हमारा डार्क बैंड होता है और ये जो क्या कहते हैं मायोसिन की लेंथ है यहां से लेकर यहां तक उसको कॉरेस्पॉन्ड करता है, बताता है, दर्शाता है, ठीक है। Because muscle contraction is sliding of myofilament past each other. जो मसल कॉन्ट्रैक्शन है एक्चुअली में स्लाइडिंग ऑफ मायोफिलामेंट्स, इसमें मसल, इसमें हो क्या रहा है, मैंने क्या बताया, ये है, ये इसके ऊपर ऐसे चढ़ जाएगा, ठीक है, यानी कि यहां से यहां खिसकेंगे और ये दोनों एक के ऊपर एक चढ़ जाते हैं, मतलब कि ये जो पार्ट है, ये जो जेड लाइन है ये यहां आ जाएगी, ये जेड लाइन यहां आ जाएगी और ये यहां और ये यहां, तो ओवरलैपिंग हो जाती है, ठीक है। तो वही कह रहा है कि जो कॉन्ट्रैक्शन है वो sliding of myofilament past each other, जो एक दूसरे के ऊपर खिसक के चले जाते हैं। We do not see any of the myofilament actually shorten. तो ध्यान रखना, एक्चुअल में कोई मसल छोटी नहीं होती है, आप सोचो सुकड़ जाती हो ना, वो केवल क्या है, जैसे मैंने क्या बताया कि ये वाला हिस्सा है इतना दूर है, वो स्लाइड कर गया, एक के ऊपर एक आ गया, छोटा हो गया हिस्सा, हट गया तो इतना आ गया, ठीक है। स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी पढ़ेंगे बाद में। The light bands are known as I band, light band को I band कहते हैं। The I band are composed of mainly actin filament, I band actin filament का बना हुआ होता है। Each I band is bisected by protein disc known as Z line. अच्छा ठीक है, तो जो हर जेड लाइन से क्या होता है, बाइसेक्ट यानी कि डिवाइड हो रखी होती है। तो यहाँ पे वही चीज बोल रहा है, जो I band है वो जेड लाइन के द्वारा बाइसेक्ट, आधा आधा, बाइसेक्ट मतलब आधा आधा है ना, बाइसेक्टर जो होता है आधा आधा कटा हुआ है। Actin filaments are anchored into the Z line, जो एक्टिन फिलामेंट है वो जेड लाइन में एंकर्ड हो रखा है। तो यहाँ पर एक चीज कोई एंकर्ड वाला वर्ड और आया था, कुछ गड़बड़, अच्छा नहीं ठीक है वही है Z line. During muscle contraction, जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होता है actin filament slide over myosin. जब मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो एक्टिन फिलामेंट स्लाइड करता है और मायोसिन के ऊपर आ जाता है, ठीक है ना। दोनों स्लाइड्स करके इसके मायोसिन के ऊपर आएंगे। ये मायोसिन है मोटा वाला, तो मैं शब्द बोल रहा हूँ मायोसिन एक्टिन, बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा, समझते जाना धीरे धीरे से। Which result in shortening of the I band. जब ये एक के ऊपर एक आ जाते हैं तो I band मेरा बहुत छोटा हो जाता है। तो देख सकते हैं हम लोग, जैसे मान लो दो स्ट्रक्चर फटाफट बनाता हूं मैं, जैसे कि बात अच्छे से क्लियर हो जाए। तो अभी हम देख पा रहे हैं, ठीक है, कि मेरा जो I band है वो करीब करीब यहां से लेके यहां तक मेरा क्या है, I band है। लेकिन जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो मैं क्या देख पा रहा हूं कि जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो ये ओवरलैप करता हुआ यहां तक आ गया, समझ पा रहे हो? तो ये खिसक के यहां आ गया। अब यहां पर I band तो रहा ही नहीं, डार्क ही डार्क बैंड दिख रहा है। डार्क बैंड थोड़ा ज्यादा गाढ़ा होता है ना तो I band बिल्कुल गायब हो जाता है, क्योंकि ये पूरा इसके ऊपर आ गया है, ठीक है। तो यही चीज समझाने की कोशिश की जा रही है। Myosin filament which result in shortening of I band. तो I band मेरा छोटा हो जाता है क्योंकि वो उसके ऊपर खिसक जाता है, तो दिखाई नहीं पड़ता फिर हमको। In the middle of A band is somewhat lighter area known as H zone. A band के बीच में हल्का सा एक लाइटर एरिया होता है, कुछ हल्का लाइटर मतलब थोड़ा सा कंपेयर टू आजू बाजू वाली एरिया के कंपैरिजन में हल्का सा लाइट होता है, जिसको हम लोग एच जोन कहते हैं, है ना, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एच जोन। ये रहा लाइटर एरिया होता है हल्का सा। This zone correspond to the area where we have myosin not overlapped by actin. तो एच जोन में मैंने बताया था मायोसिन जो है एक्टिन के द्वारा ओवरलैप नहीं किया गया है, ठीक है। During muscle contraction the actin sliding over the myosin. जब मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है एक्टिन स्लाइड करता है मायोसिन के ऊपर, actin slides over myosin encroaches into the area, उसके एरिया के अंदर दखलंदाजी करता है, so that H zone shorten, फिर एच जोन छोटा हो जाता है या खत्म हो जाता है, लगभग काफी पास तक आ जाता है, पूरा खत्म नहीं होता, थोड़ा बचा रहता है। यानी कि मैं देख सकता हूं जो मैंने यहाँ पर डायग्राम भी बनाया था कि कहाँ गया, कि जो एच जोन है ये बहुत छोटा सा रह गया, ठीक है, ये रह गया केवल एच जोन, काफी छोटा हो जाता है। वहीं पर यहाँ पे देखो एच जोन ये रहा मेरा, है ना, तो ये एच जोन काफी छोटा हो गया मेरे पास।
ठीक है। In the middle of H zone, H zone के मिडल में we see a dark band known as M line. H zone के बीचा बीच में एक डार्क जोन हमें दिखता है जिसको कि हम लोग एम लाइन बोलते हैं। The M line is comprised of protein fibre that function to anchor the myosin filament. ये भी प्रोटीन का बना होता है, ये मायोसिन को जकड़ के रखता है ताकि मायोसिन हिले डुले नहीं, है ना। ऐसे मायोसिन हवा में थोड़ा टंगा रहेगा, एक प्रोटीन रहता है जिसको बांध के रखा है सीधा करके, ठीक है, तो इसको बांध के रखा हुआ है। क्लियर है? थोड़ा सा टिप वैसा है चैप्टर ये। The area between the Z line is known as sarcomere. The area between two Z line, तो दो जेड लाइन के बीच का जो एरिया है उसको हम लोग सार्कोमेयर कहते हैं। Very important. The sarcomere is the functional contractile unit of muscle. ये जो सार्कोमेयर है यही फंक्शनल कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट होती है, ठीक है। तो इसको एक या दो बार पढ़ना पड़ेगा कि बार बार I band, I band, M band, actin, ये एच लाइन, एम लाइन, ये सब चीजें आती हैं, तो एक बार में शायद क्लियर नहीं होगा। इसको जब पढ़ते जाओगे तो बेटा साथ साथ में डायग्राम थोड़ा सा देख खुद से भी ड्रॉ करोगे जिससे कि आपको चीजें क्लियर होंगी। रिकैप करना है, जरूरी है। A whole muscle is made up of many smaller bundle known as fascicle. पूरा मसल सेल, मसल जो होता है छोटे छोटे बंडल से बना होता है और बंडल का नाम क्या है? Fascicle. Each fascicle is made up of many muscle cells, myofibre. जो फैसिकल है वो बहुत सारे छोटे छोटे बंडल से बना होता है जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं, सॉरी, फैसिकल बहुत छोटे छोटे बंडल, फैसिकल के अंदर बहुत सारे मसल सेल्स होते हैं। Myofibres contain cylindrical bundles of myofibrils. जो मायोफाइबर्स हैं यानी कि जो सेल्स हैं मसल सेल्स, उसके अंदर बहुत सारे मायोफाइब्रिल्स पाए जाते हैं, which in turn contain many small bundles of myofilament. तो यहां पर एक्चुअली रिकैप में मैं आपको वहां पीछे ले चलता हूं, ज्यादा अच्छा आपको लाइन क्लियर हो जाएगी। हाँ, ये जो पार्ट था ये चीज। अब यहां पर एक और चीज कर दें हम लोग एक्चुअली, इसको मैं कॉपी पेस्ट मारता हूं तो ज्यादा मजा आएगा। ठीक है, ये आ गया यहां पर। चलो यहां पर एक और चीज कर लेते हैं। मायोफाइब्रिल से पहले क्या है, ग्रुप ऑफ मायोफिलामेंट्स, याद आया? फॉर्म, क्या फॉर्म करेगा? मायोफाइब्रिल्स।
मायोफाइब्रिल्स। मायोफाइब्रिल का ग्रुप क्या बनाएगा? Muscle cells. Muscle cells का ग्रुप क्या बनाएगा? फेसिकल्स। फेसिकल्स का ग्रुप क्या बनाएगा? Skeletal muscle. इन तीन के ऊपर लेयर पाई जाती है। यही था रिकैप, जो एक्चुअली रिकैप था वो रिकैप यही था। तो अब यहां पर ये ज्यादा अच्छा रिकैप हुआ। ये अगर आप समझ चुके हैं तो समझो कि आपका मसल्स क्लियर हो गया फिर, ठीक है। उसके बाद आपको मायोफाइब्रिल्स के अंदर ये कॉन्सेप्ट समझने के बाद आपको केवल और केवल ये समझना है। दो चीजें अगर समझ गए तो समझो फिर इसमें कोई चीज हमको विशेष पढ़ने वाली नहीं रह गई है। क्लियर है बातें? ओके, तो ये पहला लेक्चर जिसमें बेसिक सारा मैंने क्लियर किया है। उम्मीद है मजा आया होगा। शुरुआत में बहुत ज्यादा, लास्ट में आते आते थोड़ा सा डर लगा होगा कि क्या क्या है ये। कोई बात नहीं बेटा, रिवाइज करना पड़ेगा, नहीं करोगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा और फिर एग्जाम में भी नहीं लिख पाओगे उस हिसाब से, ठीक है ना। कोई डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो ये लिखना पड़ेगा। ओके, बात बाकी आप सबको पता ही है, लेक्चर के नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, मेरा नंबर है कोई प्रॉब्लम आएगा तो, और अपना ये मस्त प्यारा सा ऐप है जो कि बच्चों के द्वारा बहुत पसंद किया जा रहा है, प्यार दिया जा रहा है, ठीक है। आप लोग अगर जुड़ना चाहते हैं तो 1100 रुपये मात्र फीस है, जुड़ सकते हैं। बात बाकी सबसे जरूरी चीज रिवीजन, रिवीजन करिए, सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा, यानी कि आपकी पढ़ाई की समस्या का समाधान हो जाएगा। Okay okay, all the best.